हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों दोस्तों आज की दो बड़ी खबरें आई हैं, ये आपके लिए देखना बहुत ही जरूरी है खबरें। आइए चलते हैं न्यूज़ की तरफ। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल U&TV को Subscribe कर लीजिए, बेल का आइकन दबा दीजिए ताकि आप लोगों को हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। ये देखिए दोस्तों, एक बड़ी खबर आ रही है, राज्यसभा में चौदह लाख शिक्षकों के संबंध में पास हुए विधेयक को आइए संक्षिप्त में जाने। आइए आपको बताते हैं संक्षिप्त में क्या क्या ये विधेयक जो पास हुआ था राज्यसभा में चौदह लाख शिक्षकों के लिए। जी हाँ दोस्तों, चौदह लाख शिक्षकों के लिए एक विधेयक पास हुआ था, आपको बता दें। उसको आइए आपको संक्षिप्त में बताते हैं क्या क्या इस विधेयक में पास हुआ है, कैसे क्या हुआ। राज्यसभा में पास हुए विधेयक में चौदह लाख शिक्षकों के संबंध में फायदा मिलने की बात कही है। आपको बता दें, जो राज्यसभा में एक विधेयक पास हुआ है, चौदह लाख शिक्षक इसके अंतर्गत आते हैं के संबंध में फायदा मिलने की बात कही है। और उसके बारे में आइए जाने की कोई फायदा होगा या नहीं, इस संबंध में आपको अवगत कराना चाहते हैं। पूरे इंडिया भारत में कुल सर्व शिक्षा अभियान के तहत 2001 से लगे पैरा टीचर्स के लिए ये दोस्तों बड़ी खबर है। आपको बता दें जो पूरे भारत के लिए ये लागू होगा नियम, जो विधेयक पास हुआ है चौदह लाख शिक्षकों के लिए। और देख सकते हैं इसमें जिक्र किया गया है सर्व शिक्षा अभियान का, एस एस ए का सर्व शिक्षा अभियान का तहत जो 2001 से लगे हैं पैरा टीचर या कह लें अनट्रेंड टीचर की संख्या, अनट्रेंड टीचर की संख्या 25 दो 2015 के अनुसार आपको बता दें देश भर में लगभग देख सकते हैं आठ लाख आठ लाख छह हजार एक सौ चौसठ थी। आपको बता दें पच्चीस दो दो हजार पंद्रह के अनुसार, इस तारीख के अनुसार जो देश भर में पैरा टीचर या अनट्रेंड टीचर कह लें उनकी संख्या आठ लाख छह हजार एक सौ चौसठ थी, जबकि इससे पहले कुल संख्या थी ग्यारह लाख अड़तालीस हजार के करीबन, ग्यारह लाख अड़तालीस हजार, लगभग साढ़े ग्यारह लाख के करीबन यह संख्या थी। और आपको बता दें जिसमें उत्तर प्रदेश में शिक्षा मित्र, शिक्षाकर्मी, गेस्ट टीचर, शिक्षा प्रोवाइडर, पैरा टीचर देख सकते हैं। इसमें आप लोगों को बता दें शिक्षा मित्र का भी जिक्र किया गया है और शिक्षा कर्मी, चाहे वो गेस्ट टीचर कह लें, जो बहुत से जगहों पर गेस्ट टीचर के नाम से भी संविदा कर्मचारी जो भी है वो समायोजित है या नौकरी कर रहे हैं संविदा कर्मचारी की, और बहुत सी जगह पे शिक्षा मित्र नाम है और बहुत सी जगह पे शिक्षा कर्मी है, या बहुत सी जगहों पे शिक्षा प्रोवाइडर है और बहुत सी जगहों पे इन्हें पैरा टीचर भी कहा जाता है। आदि नामों से 19 राज्यों के अस्थायी शिक्षक शामिल थे। उन राज्यों के नाम हम आपको बताएंगे किन किन राज्यों के लिए। दोस्तों ये सबसे बड़ी खबर है, ये शिक्षा मित्र हो चाहे गेस्ट टीचर हो, सभी के लिए बड़ी खबर है और पैरा टीचरों के लिए ये बड़ी खबर है। दोस्तों आपको बता दें एक चौदह लाख के शिक्षकों के संबंध में जो संविदा कर्मचारी हैं उनके संबंध में एक विधेयक पास हुआ है। दोस्तों आप लोगों को ये न्यूज़ देखना बहुत ही जरूरी है। आइए आपको बताते हैं इसमें शिक्षा मित्र का भी जिक्र हुआ है, जो यूपी के पीड़ित लगभग एक लाख बहत्तर हजार शिक्षा मित्र हैं।
जिनको नौकरी से मतलब कि समायोजन निरस्त कर दिया गया उनका, या कहें करवा दिया गया, दोनों बातें ही सही हैं, क्योंकि शिक्षा मित्रों का समायोजन अखिलेश सरकार ने किया था, लेकिन रद्द भाजपा की सरकार में आते ही हो गया, वो भी तीन महीने के अंदर। तो देख सकते हैं इसमें, लेकिन शिक्षा मित्रों के संबंध में चौदह लाख कर्मचारियों के संबंध में जो विधेयक एक पास हुआ, आइए आपको बता दें इसमें कौन कौन से राज्य शामिल है। इसमें शिक्षा मित्रों का भी ज़िक्र किया गया है और इसमें उन्नीस राज्य शामिल है दोस्तों। पहला राज्य है अरुणाचल प्रदेश, दूसरा राज्य है असम, तीसरा राज्य है बिहार, चौथा राज्य है छत्तीसगढ़ और देख सकते हैं पांचवा राज्य है हिमाचल प्रदेश और छठा राज्य है जम्मू एंड कश्मीर और सातवां राज्य है झारखंड। आगे देखिए आठवां राज्य है मध्य प्रदेश, नौवां राज्य है महाराष्ट्र, दसवां राज्य है मणिपुर, ग्यारहवां राज्य है मेघालय, बारहवां राज्य है मिजोरम, तेरहवां राज्य है नागालैंड और चौथा चौदहवां राज्य है ओडिशा। देख सकते हैं पंद्रहवां राज्य है सिक्किम, सोलहवां राज्य है त्रिपुरा और देख सकते हैं सत्रहवां राज्य उत्तर प्रदेश। जी हाँ दोस्तों, इस इस राज्य पे सभी की निगाहें टिकी हुई हैं, उत्तर प्रदेश। और अठारहवां राज्य है उत्तराखंड और उन्नीसवां राज्य है वेस्ट बंगाल। तो देख सकते हैं इसमें उत्तर प्रदेश भी राज्य शामिल है और इसके जो भी संविदा कर्मचारी हैं या उनको कह लें शिक्षा मित्र, क्योंकि शिक्षा मित्र ही नाम से यहाँ पे संविदा कर्मचारी कार्य कर रहे हैं प्राइमरी विद्यालयों में और उन्हीं का समायोजन भी निरस्त हुआ है। लेकिन आपको बता दें जो चौदह लाख शिक्षकों के संबंध में एक विधेयक पास हुआ था वो इसी के संबंध में था। तो देख सकते हैं इससे शिक्षा मित्रों को राहत मिलने की उम्मीद है, लेकिन अभी तक इसके कोई भी खुलासा नहीं किया गया है। और जैसा कि सरकार की तरफ से भी दावा करे गए थे वो सब दावे फीके साबित हुए और सभी झूठे साबित हुए अभी तक तो। और आगे आपको बताते हैं जिन्हें ट्रेंड करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा राज्यों को निर्देशित किया गया था, जिसकी समय सीमा 31 मार्च 2015 निर्धारित की गई थी, परंतु कुछ राज्यों के द्वारा निर्धारित तिथि तक सभी अस्थायी शिक्षकों को ट्रेंड करने में समस्या जाहिर करते हुए इसकी समय सीमा बढ़ाने को लेकर बार-बार प्रयास किया जाता रहा, जिसके फलस्वरूप 9 अगस्त 2017 को गजट ऑफ इंडिया भारत का राजपत्र जारी करके समय सीमा चार वर्ष बढ़ाकर 31 मार्च 2019 कर दिया। आपको 31 मार्च 2019 तक ये समय सीमा बढ़ा दी गई थी। आपको बता दें जो ये थी जिन्हें ट्रेंड करने के लिए केंद्र सरकार ने कहा था, जो अनट्रेंड थे इन्हें ट्रेंड करिए, ये 31 मार्च 2019 तक इसकी सीमा थी। आपको बता दें शिक्षा मित्र ट्रेंड हो चुके हैं तो इसलिए उनकी राहत की खबर है। 31 मार्च के बाद जो भी अफवाह थी वो सभी झूठी है, कोई भी शिक्षा मित्र निकाला नहीं जाएगा क्योंकि वो ट्रेंड है।
क्योंकि केंद्र सरकार ने भी चार वर्ष का समय बढ़ाकर इकतीस मार्च 2019 कर दिया था। बहुत सी जगहों पर अनट्रेंड थे, उन्हें ट्रेंड कर दिया गया और यहाँ पहले ही थे, कर दी गई। एवं इसमें उन शिक्षकों को भी शामिल कर लिया गया जो मान्यता प्राप्त विद्यालयों में बिना प्रशिक्षण के शिक्षण कार्य कर रहे थे, जिनको मिलाकर कुल संख्या लगभग आपको बता दें चौदह लाख, देख सकते हैं संख्या लिखी है तेरह लाख अठहत्तर हजार नौ सौ पैंतीस के करीबन बैठती है, लगभग इसे आप लोग चौदह लाख ही मान लीजिए है। इन सभी को प्रशिक्षण की व्यवस्था अब राज्य सरकार के स्तर से ना होकर इनकी जिम्मेदारी एन आई ओ एस को दी गई है, जिसके द्वारा तेरह लाख अठहत्तर हजार नौ सौ पैंतीस में से अवशेष बचे शिक्षकों को डीएलएड प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इसलिए आप सभी निश्चिंत रहिए, इसमें शिक्षा मित्र सहित भारत के समस्त पैरा टीचर्स इसमें शामिल हैं। आपको बता दें ये खबर निकल के आ रही है कि जो ये विधेयक पास हुआ है इसमें शिक्षा मित्र सहित भारत के समस्त पैरा टीचर शामिल हैं, ना कि सिर्फ शिक्षा मित्र या कहें शिक्षा मित्र भी शामिल हैं और इसमें सभी पैरा टीचर शामिल हैं। तो कुछ राहत मिलने की उम्मीद लग रही है यहाँ से, लेकिन देख सकते हैं और भी बड़ी खबर है, अभी तक इसमें कोई भी उजागर नहीं की गई है, क्या नीति बनी है, क्या कैसे क्या होगा, समायोजन होगा या वेतन बढ़ाया जाएगा, क्या होगा। और आप लोग प्रशिक्षित भी हो चुके हैं, सभी शिक्षा मित्र प्रशिक्षित हैं, इसलिए आप लोग ऐसा कभी ना सोचे कि 31 मार्च 2019 को सेवा से बाहर कर दिया जाए, ऐसा कभी भी होने वाला नहीं है। निश्चिंत रहें। देख सकते हैं ये खबर भी निकल के आ चुकी है कि जो भी अफवाह उड़ रही थी वो बिल्कुल ही गलत थी और आप लोग बिल्कुल ही निश्चिंत रहिए। 31 मार्च 2019 के बाद आप लोगों को कोई निकालने के लिए आगे नहीं आएगा, क्योंकि आप लोग प्रशिक्षित हैं और आप लोगों को सेवा से बाहर नहीं किया जाएगा शिक्षा मित्रों को। देख सकते हैं दोस्तों ये बड़ी खबर आई। दोस्तों आपको बता दें जितेंद्र साय की तरफ से जो मुलाकात हुई थी मुख्यमंत्री जी से, उसमें उन्होंने कहा था कि शिक्षा मित्रों का जो भी करना है वो हम कर देंगे, लेकिन चुनाव से पहले जो शिक्षा मित्रों को चुनाव आचार संहिता लगने से पहले उम्मीद थी, लेकिन वो तो सरकार की तरफ से नहीं किया गया और चुनाव आचार संहिता लग गई। अब कोई भी घोषणा भी नहीं हो सकती है, इसलिए आपको बता दें अब जो कुछ भी होना है चुनाव के बाद या तो दूसरी सरकार आए या तो उत्तर प्रदेश में तो योगी सरकार अभी है ही, तो देखते हैं कि शिक्षा मित्रों के लिए क्या स्थायी समाधान निकलता है। केंद्र में सरकार बदलने में आप लोग मदद करते हैं, ये तो आप लोगों के ऊपर डिपेंड है, सभी लोगों के ऊपर, क्योंकि आप लोग ही सरकार बनाते भी हैं गिराते भी हैं। तो देख सकते हैं ये खबर आई शिक्षा मित्रों से संबंधित और सभी पैरा टीचरों से संबंधित। ये आप लोगों के लिए जानना बहुत ही जरूरी था। जो विधेयक पास हुआ है चौदह लाख शिक्षकों के संबंध में, तो अब आप लोगों को निर्णय करना है। देख सकते हैं ये खबर आई, लेकिन आपको बता दें जो अगर इन्हें समाधान करना था तो इन्होंने पहले ही क्यों नहीं कर दिया, क्योंकि जब आप 10% आरक्षण एक रात में लागू करवा सकते हैं अध्यादेश लाकर, तो ये शिक्षा मित्रों की समस्या को तीन साल चार साल क्यों हो रहे हैं, दो साल। प्रधानमंत्री जी ने 2015 में लगभग कहा था, आपको बता दें 2015 का समय था और 2019 चल रहा है, तो लगभग चार साल का समय बहुत होता है। आपको बता दें चार साल में कोई भी कुछ भी कर सकता है और एक दिन में ही अध्यादेश आ सकता है, तो चार साल का समय तो बहुत होता है, आपको बता दें। लेकिन देख सकते हैं जब समायोजन रद्द हुआ था तब प्रधानमंत्री जी ने जिम्मेदारी ली थी, क्योंकि तब सरकार राज्य में उनकी नहीं थी, इसलिए उन्होंने जिम्मेदारी ली थी। अब वो जानते हैं कि कोई भी कुछ नहीं कर सकता, इसलिए वो भी अब जिम्मेदारी के लिए कोई भी शब्द बोलने को तैयार नहीं है, क्योंकि जानते हैं यूपी में भी उन्हीं की सरकार है, चलनी उनकी है। तो देख सकते हैं जब तक अखिलेश यादव जी रहे तब तक इन्होंने जिम्मेदारी ली, लेकिन अब सामने आने को तैयार नहीं है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। दोस्तों अगली बड़ी खबर देख लीजिए, वित्तविहीन स्कूलों पर शिकंजा कसेगा। जी हाँ दोस्तों, अब वित्तविहीन स्कूलों के प्रबंधकों पर शिकंजा कसा जाएगा। इन विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति योग्यता के आधार पर होगी, ना तो इनकी नियुक्ति करना आसान होगा और ना ही इन्हें आसानी से निकाला जा सकेगा। नियुक्ति से लेकर सेवा मुक्त करने तक में जिला विद्यालय निरीक्षक से पहले अनुमोदन लेना होगा। वित्तविहीन शिक्षकों के लिए तैयार की जा रही नई नीति फिलहाल चुनाव आचार संहिता के कारण जारी नहीं की जा गई है, लेकिन धारा कक में बदलाव देख सकते हैं, कुछ धाराओं को बढ़ाकर शिक्षकों के सेवा सुरक्षा देने की तैयारी है। मानदेय को लेकर यह स्थिति स्पष्ट नहीं है। नई नियमावली तैयार, पंद्रह हजार रुपए मिलेगा वेतन। जी हाँ दोस्तों, कानपुर उन्नाव कानपुर देहात के शिक्षक विधायक राज बहादुर सिंह चंदेल का कहना है कि जो उच्च स्तरीय बैठक लखनऊ में हुई थी उसमें यह बताया गया है कि जो नई सेवा नियमावली तैयार की जा रही है उसमें अब वित्तविहीन स्कूलों के शिक्षक अंशकालिक नहीं बल्कि शिक्षक माने जाएंगे। शिक्षकों को कुशल श्रमिक के बराबर पंद्रह हजार वेतन भुगतान किया जाएगा। दोस्तों ये वित्तविहीन शिक्षकों के लिए खबर निकल के आ रही है, उनको पंद्रह हजार वेतन मिलने का संभावना है, भुगतान किया जाएगा। दोस्तों देख सकते हैं ये बड़ी खबर है, नई नियमावली तैयार हो रही है, पंद्रह हजार रुपये वेतन मिलने का जो भी है उम्मीद है उन्हें, क्योंकि जो उच्च स्तरीय बैठक हुई थी उसमें यही निकल के आया। देख सकते हैं कि इन्हें पंद्रह हजार वेतन दिया जाएगा और अंशकालिक नहीं बल्कि शिक्षक माने जाएंगे। तो ये बड़ी खबर थी दोनों दोस्तों, दोनों जो आप लोगों के लिए लेके आए। दोस्तों न्यूज़ अच्छी लगी लाइक करिए, शेयर करिए अपने सभी दोस्तों के साथ, कमेंट में जरूर बताइए कि ये कि योगी सरकार ने अभी तक अगर ऐसा जो विधेयक था वो पास हुआ है तो लागू क्यों नहीं किया। आप लोग कमेंट में जरूर बताइए अपनी राय, और आप किस पार्टी को समर्थन कर रहे हैं ये भी जरूर बताइएगा कमेंट में। धन्यवाद।